हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो सभी लोग। आज हम इस वीडियो में हमारा Marathi का चैप्टर 10 करेंगे जिसका नाम है पंडिता रमाबाई। इसके हम क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं, इसके लिए आप वीडियो आखिरी तक जरूर देखना। तो इसमें देखो फर्स्ट क्या है आपको शब्दार्थ। इसमें आपको पहला क्या है पंडिता, मतलब क्या होता है विदुषी स्त्री, मतलब आप बोल सकते हो एक लर्नड वुमेन, मतलब कि बहुत ही जो, अ, पढ़े लिखे कोई इंसान हो, ठीक है, उसको पंडिता बोलते हैं। सेकंड क्या है अनुवाद, इसका क्या है भाषांतर, जिसे आप क्या बोल सकते हो ट्रांसलेशन आप बोल सकते हो, ठीक है। फिर इसके बाद देखो थर्ड में क्या है आपको रूढ़ी, इसका, अ, मीनिंग क्या है चाली रीति, मतलब कस्टम्स आप बोल सकते हो, ठीक है, रीति रिवाज आप बोल सकते हो। फिर क्या है देखो ख्याति, मतलब प्रसिद्धि, मतलब आप बोल सकते हो फेमस, ठीक है। उसके आगे आपको क्या है प्राणमुख, इसका मीनिंग क्या है तोंड, क्या है आपका पाठ फिरवलेला विमुख झालेला, मतलब कि आप बोल सकते हो टू बैक आउट, मतलब पीछे हटना, ठीक है। फिर आपको देखो सिक्स्थ में क्या दिया गया है यहाँ पर, यहाँ पर है हाथ भार लावणे, मतलब कि मदद करने, मतलब हेल्प करना। फिर क्या है बिंदु मात्र, जिसका मीनिंग होता है थेम्ब, ड्रॉप्स आप बोल सकते हो, ठीक है, बूंद जिसे हम बोलते हैं। फिर क्या है जुजबी, इसका क्या है मामूली, मतलब बेसिक। आयुष्य, इसका मीनिंग क्या है जीवन, हयात, ठीक है, लाइफ आप बोल सकते हो। फिर क्या है दीर्घ, मतलब लांबच, लाम मतलब बहुत ही दूर। फिर क्या है आपका यहाँ पे सहस, सहस्त्रक, इसका मीनिंग क्या है 1000 वर्ष, या बोल सकते हो एक ईस्वी सन, मतलब कि आप बोल सकते हो 1000 ईयर्स, ओके, 1000 वर्ष। फिर क्या आपको सत्यशील, सत्यशील का क्या है चरित्रवान, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा सत्य बोलने वाला हो, सत्यशील हो। फिर क्या है होरपणे, मतलब कि जड़ने। फिर क्या आपको काड़ोखी, इसका मीनिंग, मीनिंग क्या है आपको अंधार ले ले। क्लियर हो गया। देखो यहाँ पर जो जड़ने मतलब क्या है बर्निंग, जलना, ठीक है, और जो काड़ोखी मतलब अंधार ले ले, मतलब कि आप बोल सकते हो डार्क, ठीक है। अब देखो प्रश्न नंबर 2 में क्या है, यहाँ पर बोल रहे हैं पुढील प्रश्नाची थोडक्यात उत्तरे लिहा। तो यहाँ पर पहला क्या है आपको पंडिता रमाबाईंनी हंटर कमिशन, अ, हंस, हंटर कमिशनकडे कोणती शिफारस केली। क्या यहाँ पर बोल रहे हैं, यहाँ पर बोल रहे हैं कि हंटर जो कमीशन ये थी, अ, अ, इसके लिए उन्होंने क्या सिफारिश दिया। यहाँ पर वुमेन्स के लिए, मतलब कि औरतों के लिए उन्होंने क्या रिकमेंडेशन दिया, अ, हंटर कमीशन को कि वुमेन्स को क्या मिलना चाहिए। तो उत्तर क्या है स्त्रियांनी शिकले पाहिजे वा शिकवलेही पाहिजे, यासाठी त्यांनी मातृभाषेचे अचूक ज्ञान मिळवले पाहिजे। क्या बोल रहे हैं कि पंडिता रमाबाई ये बोली कि जो स्त्री है, जो महिला है, उनको क्या करना चाहिए, उन्हें एजुकेट करना चाहिए और उन्हें पढ़ाना भी चाहिए कि मतलब महिला खुद पढ़े और लोगों को भी पढ़ाए। तो इसके लिए क्या होगा, पहले उन्हें उनकी मातृभाषा में अचूक ज्ञान मिलना चाहिए, मतलब कि बहुत ज़्यादा ज्ञान मिलना चाहिए, एजुकेशन मिलनी चाहिए। क्लियर।
चा अब आगे क्या चांगली चांगली शिक्षिका पडण्यासाठी व स्त्रियांना उत्तेजन म्हणून शिष्यवृत्त्या दिल्या पाहिजे। क्या यहाँ पर बोल रहे हैं कि अगर स्त्रियों को, महिला को अच्छे से पढ़ाई करना तो उनको क्या एक स्कॉलरशिप दे दी जानी चाहिए, ऐसा उन्होंने हंटर कमीशन को बोला। अशी शिफारस पंडित रमाबाई ने हंटर हंटर कमीशनकडे केली। ऐसी सिफारिश उन्होंने हंटर जो कमीशन है इसको किया था कि वुमेन्स लोग को पहले तो खुद पढ़ना चाहिए, दूसरों को पढ़ाना चाहिए, इसके लिए उन्हें अपनी मातृभाषा में ज्ञान मिलना चाहिए और इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, उनको स्कॉलरशिप देनी चाहिए, ठीक है, जिससे वो पढ़ पाए आसानी से। फिर क्या आगे, पंडित पंडिता रमाबाईंना स्त्री जातीविषयी अपार प्रेम होते, हे त्यांच्या कोणत्या उद्गारा उद्गारावरून समजते। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि जो पंडिता रमाबाई है उन्हें जो महिला थी, जो स्त्री थी, उनसे बहुत ज़्यादा प्रेम था। महिला, स्त्री और जो दूसरी जाति रहती है उनसे बहुत प्यार था। तो ये हमें कैसे मालूम पड़ता है? तो उत्तर क्या है आपका यहाँ पर, पं पंडिता रमाबाई असे म्हणाल्या की मला सर्व भारतीय स्त्रियांना समान आहेत। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि पंडिता रमाबाई जो थी उन्होंने ये बोला कि मेरे लिए पूरे भारत की स्त्री एक समान है। जोपर्यंत माझ्या शरीरातच रक्ताचा एक थेंब आहे तोपर्यंत आपल्या स्त्री जातीच्या कल्याण व सुधारणा करण्या करण्याच्या कामापासून मी मागे हटणार नाही। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि जब तक मेरे शरीर में एक खून का बूंद बचा रहेगा तब तक मैं स्त्रियों के भलाई के लिए, उनके इम्प्रूवमेंट के लिए, उनके वेलफेयर के लिए काम करने से पीछे कभी नहीं हटूंगी। जब तक मेरे बॉडी में एक कतरा, एक बूंद खून है, तब तक मैं उनके वेलफेयर के लिए काम करती रहूँगी, पीछे नहीं हटूंगी। ठीक है। अब देखो आगे आपको क्या है, स्त्री स्त्री जातीची सुधारणा करण्याचे व्रत मी घेतले आहे। और उन्होंने क्या बोला है कि जो स्त्री है, जो महिला है, वुमेन है, इनके सुधार, इनके वेलफेयर के लिए, इनकी भलाई के लिए मैंने क्या किया है, मैंने एक, अब बोल सकते हो, डिसीजन लिया है, एक शपथ लिया है। ठीक है। अब आगे क्या है, या पंडिता रमाबाईंच्या उद्गारातून त्यांनी स्त्री जातीविषयी अपार प्रेम होते हे समजते। क्या बोल रहे हैं कि पंडिता रमाबाई के इन बोली गई बातों से हमें पता चलता है कि उन्हें जो स्त्री जाति जात थी उनसे बहुत ज़्यादा प्रेम था उन्हें। ठीक है। अब आगे क्या है, देखो प्रश्न नंबर थ्री में और आपको पंडिता रमाबाई कष्टाळू व काटकसरी होत्या हे कोणत्या प्रसंगातून जाणवते। क्या बोल रहे हैं कि जो पंडिता रमाबाई है ये बहुत ज़्यादा मेहनती, हार्ड वर्किंग और पैसे को बचाकर यूज़ करने वाली थी, मतलब कि पैसा वो खर्च ज़्यादा नहीं करते थे। तो ये हमें किस इंसिडेंट से मालूम पड़ता है? उत्तर क्या है, प्रचंड मोठे प्रार्थना मंदिर बांधताना रमाबाईंनी काटकसर केली। प्रार्थना मंदिराचा आराखडा त्यांनी स्वतः तयार केला। क्या बोल रहे कि जब उन्होंने जो एक बहुत बड़ा प्रार्थना मंदिर, मतलब कि प्रेयर, एक आप बोल सकते हो प्रेयर रूम या मंदिर आप बोल सकते हो, जो वो तैयार कर रहे थे, तब रमाबाई ने बहुत पैसे की बचत की। कैसे? उन्होंने क्या किया, जो प्रार्थना मंदिर है उसका जो डिज़ाइन है उस, उसे उसने खुद बनाया था, ठीक है, किसी को ना बुलाकर खुद बनाया, तो वहाँ पर पैसे की बचत हुई। स्वतः डोक्यावर विटांचे घमेले वाहून बांधकामाला मदत केली। और क्या बोले कि खुद के सर पर ईंट, जो ईंट होती है वो रखकर उन्होंने खुद वो मंदिर बनाने में अपना हाथ बटाया, मतलब अपने हाथ से बनाया भी, ठीक है, अपने सर पर ईंट उठाया और हाथ से बनाया भी। कष्टाचे कुठलेही काम करताना कधीच कमीपणा मनाला नाही। क्या बोले, मेहनत करते टाइम, हार्ड वर्किंग करते टाइम उन्हें कभी भी ऐसा नहीं लगा कि मैं ऐसे बहुत ज़्यादा काम कर रही हूँ, ऐसा ऐसा उनको कभी नहीं लगा। त्यांनी स्वतःच्या कष्टातून आश्रमातील मुलींना श्रम, श्रम प्रतिष्ठेचा धडा दिला। क्या बोल रहे हैं, उन्होंने खुद मेहनत करके, खुद हार्ड वर्किंग करके जो आश्रम में जो बच्चियाँ थी, जो ब-, वहाँ के जो लड़कियाँ थी, उनको मेहनत करना सिखाया, ठीक है, उन्होंने उन्हें इंकरेज किया। या प्रसंगातून पंडिता रमाबाई कष्टाळू व काटकसरी होत्या हे जाणवते। क्या बोले, इस इंसिडेंट से हमें मालूम पड़ता है कि पंडिता रमाबाई बहुत ही ज़्यादा हार्ड वर्किंग और पैसे को बहुत सही से यूज़ करने वाली, बचा कर यूज़ करने वाली एक महिला थी, ठीक है। अब देखो प्रश्न नंबर थ्री में आपको क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, पुढील चौकटी पूर्ण करा। यहाँ पे फर्स्ट क्या, पंडिता रमाबाईचा विवाह यांच्या बरोबर झाला। किसके साथ हुआ था पंडिता रमाबाई का विवाह? बिपिन बिहारी मेधावी, इनके साथ हुआ था, ठीक है। सेकंड क्या है, त्यांच्या मुल-, मुलीचे नाव क्या था? मनोरमा। फिर क्या है थर्ड, अंध व्यक्तीसाठी उपयुक्त लिपि क्या है? ब्रेल लिपि, मतलब कि अंधे लोग जो जिसका यूज़ करके पढ़ते हैं तो क्या है उसको ब्रेल लिपि बोलते हैं। ये ब्रेल हैंडराइटिंग जो रहती है टेक्स्ट उसको बोलते हैं, ठीक है। फोर्थ में क्या है यहाँ पर, सहस्त्रिकातील कार, अ, कर्म योगिनी, तो क्या है पंडिता रमाबाई, ठीक है, मतलब कि बहुत ज़्यादा मेहनत करने वाली जो महिला, कौन हमें चैप्टर में बताया गया, पंडिता रमाबाई। अब देखो प्रश्न नंबर फोर में आपको क्या बोल रहे हैं, पंडिता रमाबाईंनी मुक्ती मिशनमध्ये स्त्रियांसाठी सुरू केलेल्या लहान उद्योगांची नावे लिहा। क्या बोले, जो पंडिता रमाबाई ने, अ, मुक्ति मिशन एक लॉन्च किया था, आपको मालूम है, सारी स्त्रियों को इंडिपेंडेंट बनाने के लिए, ताकि वो खुद से अपना छोटा मोटा बिजनेस शुरू करे। तो इसमें उन्होंने क्या-क्या चीज़ों बिजनेस उन्हें सिखाया, क्या-क्या काम सिखाया, वो हमें यहाँ पर लिखना है, ठीक है। तो देखो हमने यहाँ पर लिखा है, पंडिता रमाबाई ने मुक्ति मिशनमध्ये स्त्रियांसाठी सुरू केलेले लहान उद्योग, जो छोटे-छोटे बिजनेस सिखाए थे वो यहाँ पर है। केळीच्या सोपट्यापासून टोपल्या बनवणे, क्या यहाँ पर बोल रहे हैं, मतलब बनाना लीफ से, अ, टोकरी बनाना सिखाना, बास्केट, ठीक है। सेकंड क्या, वाखाच्या दोऱ्या वळणे, अ, देखो मतलब कि जूट की डोरी बनाना सिखाना, ठीक है। फिर क्या है, वेताच्या खुर्च्या विणणे, मतलब कि चेयर, चेयर बनाना सिखाना, ठीक है, वेट की, ओके। अब आगे क्या है यहाँ पर देखो, फोर्थ में आपको लेस, स्वेटर, मोजे विणणे, लेस, स्वेटर, मोजे, ये सब उन्होंने सिखाया बनाना। गाय बैलांचे खिल्लार पोसणे, और जो गाय बैल जो रहते हैं इनका कैसे देखभाल करना है, ठीक है, ये उन्होंने सिखाया। फिर क्या है, शेळ्या मेंढ्यांची चरणे करणे, और जो शेळ्या मतलब कि बकरी, मेंढ्या मतलब कि शीप, इनको कैसे पालना पोसना है वो सिखाया, ठीक है। आगे क्या है, म्हशीचा गोठा बांधून दूध दूध दुभते साठवणे, मतलब कि जो तबेला रहता है भैंस का, तो वहाँ पर उनकी देखभाल कैसे करनी है, उनको दूध कैसे, जो दूध रहता है, दही रहता है, ये सब कैसे निकालना है, वो सब उन्होंने बताया। आगे क्या है, कुक्कुट पालन करने, तो कुक्कुट पालन करने मतलब कि आपको मालूम पोल्ट्री जो रहती है जहाँ पर मुर्गियाँ पालते हैं, वो कैसे करना है, उन्होंने वो भी सिखाया कि पोल्ट्री कैसे खोलना है, कैसे उसकी देखभाल देखभाल करनी है। सांडपाणी व मैल्यापासून खत निर्माण करणे, मतलब कि जो सीवेज वाटर रहता है, जो गंदा पानी रहता है, उससे कैसे खाद बनाना है वो सिखाया उन्होंने। भांड्यावर नाव घालणे, कलई करणे, मतलब कि जो बर्तन रहता है उस पर कैसे नाम लिखना है, कैसे उस पर अलग अलग डिज़ाइन बनाना है, वो सिखाया उन्होंने। हात मागावर कापड सतरंजा विणणे, और उन्होंने उन्होंने क्या सिखाया, मतलब कि हाथ से जो हैंडलूम रहता है, कपड़े रहते हैं, वो सब कैसे बुनना है वो उन्होंने सिखाया, ठीक है। घाण्यावर तेल काढणे, जो बैल नहीं, देखो बैल को बांध कर से घुमाते हैं गांव में, बीच में से तेल निकलता है, तो वो कैसे करते हैं वो भी सिखाया उन्होंने। बीच में कैसे उन बैल घूमते हैं, बीच में डाल कुछ हम डालते हैं जो भी रहता है, उसमें से तेल निकलता है, ओके, वो भी उन्होंने सिखाया। अब आगे क्या है, छापखान्यातील टाईप जुळवणे, सोडणे, चित्र छापणे, कागद मोडून पुस्तक बांधणे। और उन्होंने क्या सिखाया कि जो प्रिंटिंग प्रेस रहता है उसमें पहले क्या रहता था, लेटर्स लगाते थे, ठीक है, तो वो कैसे लगाते थे पहले के टाइम पे, वो उन्होंने सिखाया। चित्र कैसे छापना है वो सिखाया, कागज़ को मोड़ मोड़ के नोटबुक कैसे बनाना है वो सिखाया, दवाखाने चल, च, चलाना सिखाया, और धोबी काम, उन्होंने कपड़े लत्ते का भी जो भी काम रहता है वो भी उन्होंने सिखाया। तो ये सारे काम है जो पंडिता रमाबाई ने वो स्त्रियों को मुक्ति मिशन मध्ये इसमें सिखाया था, ठीक है। अब आगे क्या है देखो यहाँ पर, पंडिता पंडिता रमाबाई पाठात आलेली विशेषण विशेषणे शोधा व लिहा। तो देखो पंडिता रमाबाई से जो भी पाठ पाठ में विशेषण आया वो हमें लिखना है। तो रमाबाईसाठी आलेली विशेषणे क्या है, पंडिता, कर्मयोगिनी, सतशील, साध्वी, सूर्यकन्या, ये हमें विशेषण मिले हैं, ठीक है, जो उनकी क्वालिटीज़ के बारे में बताते हैं। प्रश्न नंबर सिक्स क्या है, खाली शब्दांत लपलेले शब्द शोधा। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, हमें इससे और ज़्यादा शब्द बनाना है। जैसे कि यहाँ पर देखो एग्जाम्पल दिया गया है, गर्व क्या है, गार है, रवा है, वार है, गावा, वागा, वैसे हमें बनाना है। तो आरगडा से हम क्या क्या बनाए हैं, देखो राख, देखो राख, इससे फिर राडा, खरा, खड़ा, खराडा, ऐसे आपको वर्ड्स और बनाने हैं। सुधाकर, सुधा, इससे हम क्या क्या बनाएंगे, सुर, सुकर, धार, धाग, कर, ओके, इस तरीके से आपको वर्ड्स बनाने रहते हैं।
अब देखो प्रश्न नंबर सेवन में आपको क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर आपको बोल रहे हैं असे तीन अक्षरी शब्द शोधा ज्यांच्यामधले अक्षर रा आहे त्यांची यादी करा। तो देखो ऐसा हमें उदाहरण दिया है, करंजी, चौरंग, कारंजे, सारंग, श्रीरंग। तो यहाँ पे ऐसा रा, ऐसा आ रहा है, रा ऊपर है बिंदी जो है, तो ऐसे शब्द हमें ढूंढ कर लिखने हैं। तो हम उत्तर में क्या लिख रहे हैं, जो जो हमें मिला है, मरंद, निरंग, सुरंग, मुरम, मुरंबा, कुरंग, तरंग, सरंग, नारंगी, पारंबी, पुरंदरी, फिरंगी, बेरंग, हेरंग, हेरंब, वारंग और सारंगी। तो ऐसे हमने ढूंढ कर लिखा है, ठीक है। ये सिर्फ आपको एक्टिविटी है, ओके। हो सकता है एग्जाम में अगर आए तो पैसेज में से आपको ढूंढ के लिखना रहेगा, क्लियर। अब देखो आगे के आपको प्रश्न नंबर एट में यहाँ पर क्या बोल रहे हैं आपको, खाली दिलेल्या शब्दांचे पहिले अक्षर बदलून कंसात दिलेल्या अर्थाचा शब्द बनवा। तो देखो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, हमें क्या करना है, जैसे कि यहाँ पर देखो खजूर, तो कामगार हमें बनाना है इसका, तो हम कैसे बनाएंगे, मजूर। इस तरीके से आपको बनाना है, जो भी हमें ब्रैकेट में दिया रहेगा। पुस्तक, डोके, तो इससे रिलेटेड हम बनाएंगे मस्तक। फिर समता, माया, तो क्या हो जाएगा, ममता, ठीक है। घाघर, तो समुद्र, तो हम इसके जैसा साउंड करने वाला समुद्र कैसे हम बनाएंगे, सागर। फिर कड़क, रास्ता क्या रहेगा, सड़क। फिर क्या है, गाजर, तो क्या है यहाँ पर पाड़ीव प्राणी, तो क्या रहेगा, माजर। प्रवास, तो घर का क्या रहेगा, तो हमें इसके सेम साउंड आने वाला बनाना है, तो हम क्या बनाएंगे, निवास। क्लियर, इस तरीके से आपको बनाना है। अब आगे क्या है, देखो हे शब्द असेच लिया, क्या करना है हमें, जो शब्द दिया गया इसको सेम टू सेम कॉपी करना है सिर्फ, ठीक है। स्त्रिया, संस्कृत, वक्त, वृत्ता, वक्ता, संदर्भ, विद्वान, ख्याति, ये जो भी लिखा हुआ है सिर्फ हमें सेम टू सेम लिखना है, क्लियर। अब आगे चलते हैं प्रश्न नंबर टेन में क्या बोले, खालील दिलेल, खालील दिलेल्या चौकटी म्हणी लपलेल्या आहेत त्या ओळखा व लिहा। क्या देखो यहाँ पर बोल रहे हैं हमें, यहाँ पर कुछ प्रोवर्ब्स, कुछ कहावतें ये बॉक्सेस में है, हमें ढूंढ कर लिखना है। तो हम यहाँ पर देखो लिख सकते हैं, पहला वाला क्या है, अति शाणा त्याचा बैल रिकामा, इसी से ढूंढ ढूंढ के आपको लिखना है, ठीक है। तो सेकंड में क्या है, एक ना धड़ भाराभर चिंध्या। फिर देखो क्या है, एकावे जानाचे करावे मनाचे। फिर क्या है, चोर सोडून संन्याशाला फाशी। फिर देखो लास्ट में क्या है आपको, घरोघरी मातीच्या चुली। अब देखो आगे आपको क्या है, खालील मुद्द्यांच्या आधारे अर्थपूर्ण परिच्छेद तयार करा व त्याला योग्य शीर्षक द्या। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि ये जो हमें दिया गया है इनकम्प्लीट, ये जो है पॉइंट्स, इसके थ्रू हमें एक कंप्लीट स्टोरी बनानी है और हमें अच्छा सा शीर्षक मतलब कि टाइटल देना है। तो यहाँ पर देखो हमने इसके पॉइंट्स की हेल्प से ये स्टोरी पूरी बनाई है, ठीक है, और इसको शीर्षक भी दिया है आगड़ी वेगड़ी सकाळ। तो इस तरीके से आपको लिखना, आप देख सकते हो, आप ऐसा लिख सकते हो या तो अपने मन का भी आप लिख सकते हो, ठीक है, ओके। अब चलते हैं हम अगले प्रश्न पर। देखो आगे आपको क्या दिया गया है, यहाँ पर बोल रहे हैं चौकटीत दिलेल्या उभयान्वयी अव्ययांचा योग्य वापर करून रिकाम्या जागा पूर्ण करा। यहाँ पर देखो हमें क्या करना है, यहाँ पर हमें क्या अव्यय का योग्य अव्यय यहाँ पर लगाकर इसे कंप्लीट करना है, ठीक है।
तो देखो क्या रहेगा, मंगल खंजरी टाळ छान वाजवते। तो यहाँ पर देखो क्या रहेगा, पहले आपको आणि रहेगा, ठीक है, मंगल खंजरी आणि टाळ छान वाजवते। फिर सेकंड में, में क्या है देखो आपको परंतु, ठीक है, परंतु कहाँ है देखो फर्स्ट वाला जो ये परंतु ये रहेगा, क्या है, काका आला परंतु काकी आली नहीं, ठीक है। थर्ड क्या है, कुंदाचा पाय मुरगला म्हणून ती शाळेत येऊ शकली नहीं। तो यहाँ पर क्या है म्हणून, देखो ये दो जो शब्द सेंटेंस है उनको जोड़ते हैं, ठीक है। फिर क्या है, मला बूट किंवा चप्पल खरेदी करायची आहे, तो किंवा हमने यहाँ से किंवा चूज करके लिखा है। फिर क्या है, धो धो पाऊस पडत होता तर, तरी मुले पटांगणावर खेळत होती, ठीक है, यहाँ पर क्या है तरी, ओके। आगे क्या है देखो सिक्स्थ में आपको, तुझी तयारी असो वा नसो तुला गावी जावेच लागेल, तो यहाँ पर क्या है वा। इस तरीके से आपको चूज करके लिखना रहेगा ब्रैकेट से, क्लियर। अब चलते हैं लास्ट वाले पर। देखो लास्ट में क्या दिया गया यहाँ पर बोल रहे हैं, यहाँ पर हमें करना क्या है, खालील वाक्यांत कंसातील योग्य केवल प्रयोगी अव्यय घालो। क्या बोल रहे हैं यहाँ पर कि हमें केवल प्रयोगी जो अव्यय यहाँ से चूज करके लिखना है। यहाँ से पहला क्या है देखो, काय दशा झाली त्याची, तो यहाँ से हम चूज क्या करेंगे, अरे रे, ठीक है, एक्सक्लेमेशन मार्क, अरे रे काय दशा दशा झाली त्याची। फिर क्या है, एक अक्षर ही बोलू नकोस, क्या रहेगा, चूप, एक अक्षर ही बोलू नकोस। फिर क्या आपको मला गबाडेपणा अजिबात आवड आवडत नाही, तो इसमें क्या रहेगा, शी, मला गबाडेपणा अजिबात आवडत नाही। लास्ट में क्या है, केवढा मोठा अजगर, क्या रहेगा, अब अब जब हम एक्सक्लेमेशन एकदम मार्क रहता है, जब एकदम एक, एकदम आश्चर्यचकित हो जाते हैं तो अब अब केवड़ा मोठा अजगर ऐसे लिखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखो हमारा ये जो चैप्टर था कंप्लीट हो गया। I hope आपको अच्छे से समझ होगा। अगले वीडियो में हम करेंगे चैप्टर इलेवन जो एक कविता है उसके क्वेश्चन क्वेश्चन आंसर करेंगे। मैं एक्सप्लेनेशन भी आपको दूंगा, आप अगले वीडियो में देख सकते हो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो। Thank you.